चीता जंगल का सबसे तेज दोलने बाला खतरनाग सिकारी है जो 120 किलो मीटर प्रतिहाबर की रफ्तार से अपने सिकार पर अटेक करता है वही ओस्ट्रीच भी रेगिस्तान के सबसे तेज दोडने बाला पक्ची है लेकिन क्या होगा जब चीता का सामना रेगिस्तान के पक्ची सुतरमुर्क से हो जाए वैसे तो एक अकेला चीता ओस्ट्रीच का सिकार नहीं कर सकता लेकिन उस्ट्रीच की नजरे कमजोर होने की बज़े से अगर चीता का जुंड एक साथ हो तो उस्ट्रीच को मौद के घाट उतार सकता है अगर आपको कोई डॉल्फिन समुदर के बाहर बीच पर मिलती है तो उसे पापस पानी में भेजने की कोसिस ना करें क्योंकि ऐसा डॉल्फिन बीमार होने पर पानी में डूबने से बचने के लिए करती है वैसे आपने कभी डॉल्फिन को देखा है हमें कॉमेंट करके जरूर बताना